नीतीश जी बिहार की राजनीति के लिए फैक्टर नहीं है, एकदम स्पष्ट जानिए। लालू जी का है, लालू जी से लड़ लेंगे, ठीक ठाक से लड़ेंगे, आराम से।
Chirag और पशुपति Paras को लेकर के अभी भी संशय।
नीतीश कुमार कोई फैक्टर नहीं है, यहाँ सत्तर तीस का लड़ाई होगा, तीस परसेंट वाला लड़ते रहे जितना दिन लड़ना है।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर गठबंधन की राजनीति खूब देखने को मिल रही है। बिहार में महागठबंधन है तो वहीं दूसरी तरफ एनडीए भी अपने कुनबे को बढ़ाने में लगा हुआ है। आज बेंगलुरु में विपक्षी पार्टियों की बैठक शुरू होगी जो कि कल तक चलेगी। वहीं दूसरी तरफ कल ही 18 जुलाई को एनडीए की भी बैठक होने वाली है। सबसे ज्यादा चर्चा बिहार को लेकर है कि चाचा भतीजे को किस तरीके से बीजेपी एनडीए में एक साथ रखेगी, यानी Chirag पासवान और पशुपति Paras को। इन तमाम सवालों को लेकर जब बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष samrat chaudhary से सवाल किया गया तो उन्होंने साफ तौर पर जवाब दिया पहले विपक्षी एकता की बैठक को लेकर कि नीतीश कुमार कोई फैक्टर नहीं है। Lalu Yadav को लेकर उन्होंने जरूर बात कही है, लेकिन इसके अलावा जब बात Chirag पासवान और पशुपति Paras को लेकर भी पूछा गया तो क्या कुछ उन्होंने जवाब दिया है, वो पहले हम आपको सुनाते हैं।
हाँ, तो स्वाभाविक है, लालू जी के बिना नीतीश जी का क्या रोल है। नीतीश जी बिहार की राजनीति के लिए फैक्टर नहीं है, एकदम स्पष्ट जानिए। लालू जी का है, लालू जी से लड़ लेंगे, ठीक ठाक से लड़ेंगे, आराम से, कहीं कोई इशू नहीं है।
लेकिन
लगता है कि इसका कुछ दावा किया जा रहा है कि कई दल और जुड़ेंगे यहाँ पार्टियां।
अरे बिहार में क्या फर्क पड़ता है, ममता दीदी क्या को वोट दिलवा देंगी। नीतीश कुमार कोई फैक्टर नहीं है, यहाँ सत्तर तीस का लड़ाई होगा, तीस परसेंट वाला लड़ते रहे जितना दिन लड़ना है।
शरद पवार को लेकर के भी संशय बरकरार है।
नहीं, शरद जी तो महाराष्ट्र के नेता है ना, बिहार के नेता थोड़े हैं। कुछ नहीं होना है, देश में फिर से नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 2024 में फिर से भाजपा की सरकार बनेगी।
एनडीए की भी बैठक है सम्राट जी, उसके लिए क्या सभी सहयोगी दल?
सारी सभी सहयोगी से बात चल रही है और धीरे-धीरे स्थिति स्पष्ट भी हो रही है। कल अच्छे से बैठक होगी और देश के प्रधानमंत्री यशस्वी नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरी तरह एनडीए एकजुट होकर 2024 का चुनाव लड़ेगा।
Chirag और पशुपति Paras को लेकर के अभी भी संशय बरकरार है।
नहीं, कोई संशय नहीं है, सारे लोगों से वार्ता चल रही है, सारी स्थिति स्पष्ट होगी।
तो अभी आप सुन रहे थे बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष samrat chaudhary को विपक्षी एकता की बैठक को लेकर किस तरीके से सीएम नीतीश कुमार पर उन्होंने जवाब दिया, साफ तौर पर कहा है कि वो कोई फैक्टर अब बिहार की राजनीति में नहीं है, लेकिन Lalu Yadav जरूर हैं। शरद पवार बिहार में नहीं है, ममता बनर्जी भी बिहार में नहीं है, तो विपक्षी एकता की बैठक बिहार में कोई असर नहीं छोड़ने वाली। वहीं बात जब एनडीए की की गई कि Chirag पासवान और पशुपति Paras को एक साथ कैसे रखेंगे, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि चिंता मत करिए, एनडीए मजबूत होगा, सबको ही साथ रहेगा, एक होकर मिलकर लड़ेंगे, 24 के और 25 के चुनाव में भी ताकत दिखा देंगे और बता देंगे कि एनडीए क्या है। देखना होगा कि किस तरीके से Chirag और Paras के बीच में सामंजस्य बीजेपी बैठा पाती है, क्योंकि लगातार अब युद्ध जो है दोनों के बीच में काफी भयंकर रूप लेता नजर आ रहा है। खासकर हाजीपुर सीट को लेकर बयानबाजियां दोनों के तरफ से की जा रही है। ऐसे में दोनों ही एक साथ एनडीए में रह पाएंगे कहना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।